आप सभी को मेरा प्रेम भरा जय श्री राधे, जय माता दी। आप सभी को नवरात्र के इस महापर्व की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। आज माँ दुर्गा की सातवीं शक्ति यानी कि माँ कालरात्रि की पूजा एवं आराधना का दिन है। इस दिन साधक का मन सहस्त्रार चक्र में स्थित होता है और ऐसा कहा जाता है कि माँ कालरात्रि की पूजा एवं आराधना करने से ब्रह्मांड की सभी सिद्धियों के द्वार खुलने लगते हैं और इनके नाम के उच्चारण से जितने भी असुरी शक्तियां हैं वो सब भयभीत होकर के दूर भागने लगती हैं। माँ कालरात्रि का रंग घने अंधकार के भांति एकदम काला है और ये बात तो इनके नाम से ही जाहिर होती है कि इनका रूप कितना भयानक है तथा इनके केश जो हैं वो बिखरे हुए हैं और काले मेघों में चमकने वाली बिजली के समान इनके गले में माला है तथा इनकी चार भुजाएं हैं। इनके दाएं तरफ की ऊपर वाली भुजा में इनकी वर मुद्रा है जो भक्तों को वर देती है। इनके दाहिनी ओर की नीचे वाली भुजा में इनकी अभय मुद्रा है जो भक्तों से यह कहती है कि निडर रहो। इनके बाएं तरफ की ऊपर वाली भुजा में लोहे का कांटा है और इनके बाएं तरफ की नीचे वाली भुजा में इन्होंने अपने हाथ में खड़ग पकड़े रखा है। इनकी तीन नेत्र हैं जो ब्रह्मांड के आकार की हैं, मतलब गोल आकार की हैं और इनकी सांसों में से अग्नि निकलती रहती है। ये गर्दभ की सवारी करती हैं तथा हमें इनके इस रूप से भयभीत नहीं होना है, क्योंकि माँ कालरात्रि अपने भक्तों पर सदैव अपनी कृपा बरसाती हैं। ये सदैव शुभ फल देने वाली है, इसीलिए हमें इनके इस रूप से भयभीत नहीं होना है। ये काल से हमारी रक्षा करती हैं, इसीलिए ये काल रात्रि कहलाती हैं। हमें माँ कालरात्रि की पूजा एवं आराधना सच्चे मन के साथ करना है, पवित्र मन के साथ करना है और माँ कालरात्रि के नाम के उच्चारण से जितने भी दैत्य हैं, दानव हैं, राक्षस हैं, भूत प्रेत हैं, वो सब इनके नाम के उच्चारण से कांपते रहते हैं। और मेरी यही कामना है माँ कालरात्रि की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। और हाँ, इस महापर्व को उत्साह के साथ, आनंद के साथ मनाएं, लेकिन सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए मास्क पहनकर सावधानी से, क्योंकि सावधानी में ही सुरक्षा है। जय श्री राधे, जय माता दी।